हम लोग जैसे फॉर एग्जांपल जो फिलोसफी है वो दो चीजों पे बटी हुई है, एक आस्तिक दर्शन, एक नास्तिक दर्शन। ये जो आस्तिक दर्शन है और जो नास्तिक दर्शन है, इसमें डिफरेंसेस होते हैं। हमारा जो पूरा सिस्टम है उसमें फिलोसफी, थ्योरीज वो बहुत सारी है।
Right.
हम कहीं भी कोई भी डिस्कशन डिबेट करेंगे तो घंटों, हफ्तों, महीनों उसको कर सकते हैं, क्योंकि वो फिलोसफी है।
हम्म।
हम बेस पर अगर उसको कनेक्ट करते हैं, जैसे बेस में मेरा फर्स्ट स्टेप क्या आता है, we are three in a body,
hmm.
mind, body and soul.
Right.
ठीक है, तो जब हम थ्री इन अ बॉडी पर जाते हैं तो थ्री इन अ बॉडी का मतलब क्या हो गया, हम जिसको माइंड कहते हैं, हम जिसको बॉडी कहते हैं, हम जिसको सोल कहते हैं, ये तीनों इनकी जो ओरिजिनल डेफिनेशन है उसमें इसको क्या कहते हैं, तो बॉडी को कहते हैं स्थूल शरीर,
हम्म। हम्म। हम्म।
माइंड को कहते हैं सूक्ष्म शरीर और सोल को कहते हैं कारण शरीर,
कारण।
कारण कॉजल बॉडी। ठीक है,
हम्म।
अब क्या हुआ पूरे सिस्टम में, जब मैंने मेजॉरिटी सारी अप्रोचेस को देखा तो मुझे ये समझ में आया कि हर जगह जो डेफिनेशन थी वो इनकम्प्लीट थी।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल जो आज का मॉडर्न सिस्टम है वो न्यूरोसाइंस की बात करता है।
हम्म।
न्यूरोसाइंस में सोल जो है is a facet of mind.
हम्म।
तो मैंने ये देखा कि हमारे पूरे सिस्टम में माइंड, बॉडी, इसको किसने क्रिएट करा, तो हमारा जो ओरिजिनल सिस्टम है वो कहता है सोल ने क्रिएट करा।
हम्म।
ठीक है, अब ये जो आत्मा थी इसने माइंड और बॉडी को क्रिएट करा, तो अगर किसी सिचुएशन में माइंड और बॉडी दोनों ही करप्ट हो जाए, दोनों में कोई प्रॉब्लम आ जाए,
हम्म। हम्म। हम्म।
पेशेंट आईसीयू में एडमिट हो गया,
राइट।
अब उस सिचुएशन में उसको ठीक कौन करेगा?
सोल लेवल पे ही काम करना पड़ेगा।
एब्सोल्युटली। तो सोल लेवल पर जाने के बाद अब अगर कोई बोले कि मैं तो सोल को एक्नॉलेज ही नहीं करता, तब हम क्या करेंगे?
वो एक्नॉलेज करे या ना करे, मगर काम तो वहीं से ही होता है ना।
एब्सोल्युटली। तो अब ये जो हमारा पूरा पार्ट है जिसको हमने डेवलप करा है, हमने उसको सोल लेवल पे करा है। और जो बीज मंत्र है इसको आप ऐसे मानिए कि जैसे वो बीज मंत्र are the alphabets and sounds which are recognised by soul.
हम्म।
ठीक है, तो मैं अब आपको, मैंने एक शीट, अ, शेयर करी थी, अब मैं उसी एस्पेक्ट को आपके साथ में वापस कनेक्ट करता हूँ। Give me a second.
Sure.
So now let me define what Beejmantra are and what all can be. तो आप सब लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है?
Yes.
हाँ, तो मैं I read just for your on your behalf. Indian human evolution has always connected power, wisdom, richness, health, spirituality, unlike West. Source of all this was connection with divine. Divine had many forms, as for example, purpose, universe, five elements of mind, body, soul, nature, nakshatra, solar systems, kings, parents, rivers, ocean, etc. Wherever anybody is having a disconnect, please let me know. Each supernatural cause of power is identified and has been used for saving mankind from the accidental factors like tornado or epidemics, giving birth to nuclear warheads, divine chariots, gold, which was used to preserve the power of nature. Thus, understanding cause made them divine. ठीक है? Divine also had a name, properties and purpose. It has been observed that calling the divine with the name, properties and purpose invoked divine inside that person. मतलब मैंने भगवान के नाम लिया, भगवान की पावर्स के बारे में बात करी, उसकी प्रॉपर्टीज, उनके पर्पस को इन्वोक करा, तो मेरे अंदर भी वो डिवाइन क्वालिटीज धीरे-धीरे ट्रिगर होना शुरू हो गया। Now combination of relationship, name, properties and action, invocation is known as mantra. Tree and seed have a relationship of coexistence. So for convenience, seed is kept and tree is invoked. So we started our research on seeds, seeds of evolution of gods, which is Beej Mantra. मैं मेरी बात समझा पाया?
Yes sir.
मैं मेरी बात समझा पाया?
Yes, sir.
Absolutely.
Right Arun Arun ji मैं समझा पाया?
Yes, sir. Very clear. Very, very clear. Very, very, very.
हाँ मैं मतलब सबसे एक दफे वैलिडेशन ले लूँ मैं कि am I able to express myself?
Sir, this is a this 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 slide is fantastic. It gives everything. No room for any questions at all. Very good definition.
Right. तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव हुआ वो चीजों को सिंप्लीफाई करके उसका जो बहुत ज्यादा मिस्टिक वाला पार्ट है उसको मिनिमाइज करके हमने सबसे पहले ये एक्नॉलेज करा that we have a soul inside us और हम उससे बात नहीं कर रहे, तो क्यों ना उस सोल के साथ में कनेक्ट करें एंड सी क्या हम रियली डिवाइन होते जा रहे हैं। And divine is nothing but कि मैं एनर्जी खर्च करूँ और मेरी एनर्जी खत्म ना हो। तो एनर्जी खर्च करो और एनर्जी खत्म ना हो, इस पार्ट को मैंने जब देखा तो मुझे पता चला कि there is something which is very mystic, which is the purpose. And हमारे पास वो पर्पस जब जब मिसिंग होता है तब तब हमारे सिस्टम में चैलेंज होते हैं। अब पर्पस को मैं कैसे बोलूं, आर्किटेक्ट जो है उसके पास में ओनर गया और बोला कि मेरे को एक घर बना कर दो जो देखने में बहुत सुंदर हो, जहाँ पर मैं रहूँ तो बहुत प्रॉस्पेरिटी के साथ रहूँ और उसमें जो है मेरी फाइनेंशियल एनर्जी बढ़े, मेरे रिलेशनशिप बढ़े। And likewise you balance each and everything. So there has been a purpose allocated to the architect. Architect created a drawing, very beautiful drawing, but उसमें फाइनेंशियल एनर्जी वीक हो गई। तो वो क्यों वीक हुई? क्योंकि उसने कुछ डिजाइन में चेंजेस करे। अब पर्पस जो था उसने उसको सेकेंडरी कर दिया, डिजाइन को मतलब जो ब्यूटिफिकेशन था उसको उसने बढ़ा दिया। देखिए ये बहुत खूबसूरत लग रहा है, खूबसूरत तो लग रहा है बट बैलेंस नहीं है। तो उसी तरीके से जब हम एक एक एस्पेक्ट को देखते हैं और जो डेविएशन हम एब्जॉर्ब कर लेते हैं, उस डेविएशन के बदले जो हम कॉम्प्रोमाइज करते हैं वो पर्पस की डायरेक्शन में था या उससे ऑपोजिट था, प्रॉब्लम सिर्फ इसलिए आती है। मैं मेरी बात समझा पाया?
Yes, sir.
Sir, can you repeat, please?
Yes.
हाँ, सो मैं ये कह रहा हूँ कि हर वो चीज जिसके पास हम जाते हैं एक पर्पस से, उस पर्पस के अलावा वो कुछ भी करता है तो वो जो है एक नेगेटिव डायरेक्शन है। और जब वो नेगेटिव डायरेक्शन ट्रिगर होती है तो व्यक्ति को दिक्कतें आती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप डॉक्टर के पास गए, आपने उसे बताया कि मुझे बहुत तेज बुखार है, डॉक्टर ने कहा अच्छा ये दवाई खा लीजिए, बोले ये तो बहुत कड़वी दवाई है। बोले नहीं, बीमार को अगर आपको ठीक होना है तो दवाई खानी पड़ेगी। उसने कहा नहीं, कोई मीठी दवाई हो तो दे दो, नहीं तो कड़वी नहीं। तो एक डॉक्टर ने क्या करा, मीठी दवाई दे दी, लेकिन उससे वो व्यक्ति ठीक नहीं हुआ।
तो क्या हुआ, आपका टेस्ट वाला जो पार्ट था वो तो पूरा हो गया, कड़वे की बजाय मीठी दवाई आ गई, बट जो पर्पस था कि मेरा बुखार खत्म हो जाए वो पर्पस डेविएट हो गया। सो पर्पस का डेविएशन जिस भी रीजन से हो रहा है, it is bringing pain to your entire activity. तो that applies to an advocate, that applies to a doctor, that applies to a teacher, that applies to everybody. आपका एम्प्लॉय हो या आपका एम्प्लॉयर हो, तो हर जगह पर्पस का डेविएशन ये देखा गया which is considered as reason for problems in our life. मैं समझा पाया नहीं समझा पाया? Please tell me at each and every step.
Yes.
Mallika ji, are you there?
Yes, sir. It's clear now.
ठीक है,
The purpose is very important.
the purpose is very important. So अब हमने इस पर्पस के तौर पे पहला क्वेश्चन ये रेज करा कि जो हमारी माइंड और बॉडी है उसको सोल ने क्रिएट करा, फॉर व्हाट पर्पस? हमारे माइंड और बॉडी ने सोल को क्रिएट करा, उसका कोई ना कोई पर्पस होगा ना कि हमें क्यों क्रिएट करा गया। हम उस पर्पस के अलावा जो कुछ भी कर रहे हैं वो हम अपनी पर्सनल लाइकिंग एंड डिसलाइकिंग के बेसिस पे कर रहे हैं। उस पर्सनल लाइकिंग और डिसलाइकिंग के लिए हमारे को सिर्फ,
आपका आवाज बंद हो गया आपका। The sound is muted, sir. आपका साउंड म्यूट हो गया सर।
sorry the call got muted.
हाँ हाँ, यस।
तो, तो what I am trying to say is, purpose जो है वो सोल लेवल से शुरू हो जाता है और ये सोल लेवल का जो पर्पस है यही हमारे सारे सिस्टम को डेविएट करता है। सो, हमने क्या करा कि हमने एक करिकुलम डिजाइन करा और उस करि
फिर बंद हो गया आपका आवाज।
हेलो
बीच बीच में बंद हो जाता आपका आवाज।
हेलो,
हाँ, अभी आया, अभी आया था।
वो एक्चुअली कोई कॉल आ जाता है ना तो ऑटोमेटिकली म्यूट हो जाता है,
ओ अच्छा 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 अच्छा।
दैट्स द रीजन बिहाइंड।
हेलो,
हाँ अभी आ रहा है, अभी आ रहा है।
हाँ ठीक है।
अभी क्लियर
तो ह-, सो हम लोगों ने एक करिकुलम डिजाइन करा जिसमें हमने अपने प्रिंसिपल तीन objective, health, wealth and education, इन तीनों पार्ट को ध्यान में रख के एक सिस्टमैटिक करिकुलम डिजाइन करा। सो आप लोग बोलेंगे कि भाई हेल्थ, वेल्थ और एजुकेशन ही क्यों करा, तो उसका रीजन सिर्फ ये था कि हमारे यहाँ जो बीज मंत्रों का कॉन्सेप्ट है वो सबसे पहले और सबसे पावरफुल तरीके से हाईलाइट हुआ था दुर्गा सप्तशती में। और दुर्गा सप्तशती में तीन गॉडेस का डिस्क्रिप्शन था, महाकाली, महालक्ष्मी और Mahasaraswati.
Sir one second, one second sir, one second. तो पर्पस पे आप आए थे ना कि soul knows its purpose but the body and mind somewhere down the line forget what is their purpose. That's why all the problems start. So is it again reconnecting with the soul for the what is the real purpose, right?
Right, absolutely.
Perfect. This is clear, clear.
Why soul created mind and body.
हाँ, हाँ. That purpose the mind and body has lost actually. That is why we are going left, right.
हाँ,
We don't go to the purpose which the soul's purpose is there. We are reconnecting with the soul with these all, whatever you are explaining.
एब्सोल्युटली, Absolutely.
Thank you, sir.
तो अब अगर जो हमने उस पर्पस को जिसके लिए सोल ने हमें क्रिएट करा माइंड और बॉडी के तौर पे, उस पर्पस को हमने परफॉर्म ना करके उसके अलावा हम कुछ भी कर रहे हैं, that is going to be against the approach. क्योंकि जो पर्पस वाला काम है, अब चाकू आपने जो है वो सब्जी काटने के लिए खरीदा, काट लिया आपने उंगली, तो पर्पस के ऑपोजिट डायरेक्शन में जाके दिक्कत आ गई, बना तो वो सब्जी काटने के तौर पे ही था ना। तो हमारे एस्पेक्ट में हमने वो पर्पस के प्रोसेस को इन्वोक करना है, और पर्पस तब इन्वोक होगा जब हम उस सोल को एक्नॉलेज करेंगे। Now there are different religions जो उस पर्पस की अप्रोच को या उस सोल को एक्नॉलेज ही नहीं करते। तो जो हमारा नॉलेज का प्रोसेस था वो जब हम जैसे क्रिश्चियनिटी है, that doesn't acknowledge soul, इस्लाम है, इट डजंट एक्नॉलेज सोल। तो अगर ये principle Buddhism doesn't acknowledge soul, तो उनका जो सोल का डेफिनेशन है और हमारे यहाँ जो आत्मा का डेफिनेशन है वो अगर डिफरेंट होता है तो वो फंक्शनैलिटी को अफेक्ट करेगा। ठीक है, अब मैं आपको जो है, अ, वापस पीपीटी पे लेकर चलता हूँ।
ये स्लाइड आप लोगों को दिख रही है साफ? Is it visible to all?
Yes.
Yes sir.
Okay. So now in this slide itself हम लोगों ने एक आ, क्या कहते हैं उसको एग्रीगेशन करा जिसमें कि हमने mind body interventions, whole medical systems, biology based practices, energy medicine and manipulative and body based practices, इन पाँच अप्रोचेस को लेकर चला and we called it the plethora of CAM. CAM is complete alternative medicine. ठीक है, ऑल्टरनेटिव मेडिसिन सब लोग समझते हैं टर्म, या do I need to
Yes.
anybody who is not in sync with it? So हमारा एक एलोपैथिक मेडिसिन system है, उसके अलावा जो कुछ भी है falls in the category of alternate medicine. ठीक है, अब इसमें आप ध्यान से देखिए एक एक एस्पेक्ट पे हमने शेयर कर रखा है। For example whole medical system में traditional Chinese medicine, Ayurveda, homeopathy, naturopathy, ये ब्रॉडली चार पैरामीटर्स हैं। फिर बायोलॉजी बेस्ड प्रैक्टिस में herbal products, probiotics and vitamins है। फिर एनर्जी मेडिसिन में spiritual healing, क्वीडो, डिस्टेंस Healing. फिर manipulative and body based practices में massage, osteopathic manipulation, chiropractic manipulation. फिर माइंड बॉडी इंटरवेंशंस में आता है आपका meditation,
फिर म्यूट हो गया सर, कॉल आ गया शायद,
Hello
शायद उनका कॉल आ गया।
sir, आप अपना फ्लाइट मोड पे कर लीजिए और फिर अपना वाईफाई ऑन कर लीजिए, तो फिर कॉल नहीं आएगा।
अभी उनको सुनाई नहीं दे रहा होगा।
नहीं, मुझे सुनाई दे रहा है, साफ सुनाई दे रहा है, बट मैं कर
Okay.
अच्छा, आप अभी आ रहे, अच्छा
नहीं सकता। मेरा, मेरा एक्चुअली जो काम है ना उसमें बहुत से टाइम ना इमरजेंसी Healing के तौर पर रिक्वेस्ट
डिस्टर्ब, ओ
Okay,
आती है, बिकॉज मैं डॉक्टर्स के साथ
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके
no
काम करता हूँ ना,
ओके ओके
problem sir, no problem.
तो इसलिए वो बीच में थोड़ा सा कभी-कभी वो हो
ओके ओके।
कोई, कोई बात नहीं sir,
जाता है।
हम्म।
it's always, it's okay.
सो, अब जब मैंने ये, ये मिसिंग लिंक्स को आइडेंटिफाई करा तो आई थॉट कि इसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स मिसिंग है, तो मुझे इसमें आत्मा और बीज मंत्र दो डोमेन्स ऐसे मिले which were missing in all. तो मैंने अपनी रिसर्च को इस हिसाब से डिजाइन करा कि can I integrate all the above practices into one practice. तो मुझे उस डोमेन में जाने के लिए जो सबसे बड़ा डिफिकल्टी आया या सबसे बड़ा स्ट्रेंथ जो उस प्रोसेस को एक्सप्लोर करने के बाद समझ में आया वो ये था कि can I think of a situation where I neither need medicine nor need a doctor. मैं मेरी बात समझा पाया?
यस।
तो हर वो चीज which is a constraint to me at the moment, for example corona फैला, लोग अपने घरों में बंद हो गए और उस बंद घर के तौर पे ना उनको दवाई मिली ना डॉक्टर मिला, तो क्या मैं उस सिचुएशन में भी अपने आप को हेल्दी रख सकता हूँ? That there is nobody who is going to take care of me and I don't know anything. तो मैंने उस लेवल से स्टार्ट करके, क्योंकि कहीं ना कहीं मेरी सोच किसी ना किसी एस्पेक्ट पे रेस्ट्रिक्ट होती है, चाहे आयुर्वेद हो, चाहे होम्योपैथी हो, चाहे एलोपैथी हो, चाहे नेचुरोपैथी हो, चाहे ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन हो, मुझे एक प्रक्रिया को सॉल्यूशन देना है, मैं सॉल्यूशन नहीं दे पा रहा। मैं समझा पाया मेरी बात? नहीं समझा पाया?
Yes sir.
हर वो चीज जो किसी चीज को बिजनेस बनाती है, बिजनेस में क्या होता है, एक चीज अपने आप को कमोडिटी के तौर पे क्रिएट करती है। I am myself a raw material. जब आप मुझे कंज्यूम करेंगे तो मुझे पैसे देंगे। तो मैंने इस हिसाब से सोचा कि मैं हर वो चीज जो इसमें एक रॉ मटेरियल को जनरेट करती है मैं उसको बीच में से हटा दूँ। मैंने उसको हटाया और मोडालिटी क्रिएट कर दी। मैं मेरी बात समझा पाया?
Yes yes.
तो मैंने जैसे मान लीजिए एक मेडिटेशन बनाया और वो मेडिटेशन मैंने यूट्यूब पर डाल दिया या फेसबुक पर डाल दिया, now it is a free resource. वो रिसोर्स वहाँ पर है, उससे एक व्यक्ति भी ठीक हो सकता है, एक लाख व्यक्ति भी ठीक हो सकता है। सो ये मैंने करा क्यों? ये मैंने करा इसलिए बिकॉज हमारे देश में 10 करोड़ लोगों को Diabetes, ब्लड प्रेशर और Thyroid की प्रॉब्लम है। तो मैंने ये नोटिस करा कि क्या इन 10 करोड़ लोगों को मैं मेडिसिन और डॉक्टर दोनों प्रोवाइड कर सकता हूँ।
एक बात। दूसरी बात यह कि अगर ये दोनों इनको नहीं मिलते तो उसके बाद क्या ये ठीक नहीं हो सकते? सो आई रियलाइज कि ठीक तो हो सकते हैं। तो फिर मुझे समझ में आया कि दुनिया में जितने भी लोग भारत देश की तरफ देखते होंगे वो कहते होंगे कि देखो this is a country of jokers, ये क्लेम करते हैं कि आयुर्वेद का जन्म इनके देश में हुआ, लेकिन इनके पास 10 करोड़ लोग तो केवल 2-3 बीमारियों के ही हैं, तो हमारा कितना मजाक उड़ता होगा। तो मेरे मन में आया कि क्यों ना एक ऐसी मोडालिटी क्रिएट कर दें जिसके बाद कोई भी व्यक्ति कहीं भी बैठकर अपनी किसी भी बीमारी को ठीक कर सकता। हाँ सॉरी, तो hello, am I audible?
Yes
Yes.
Yes sir.
yes.
हाँ, सो उसके बाद फिर मैंने ये बीज मंत्र के ऊपर स्टडी करा, बिकॉज हमारी बॉडी के स्टार्ट होने से पहले बीज मंत्र काम करता है, हमारी बॉडी ये यूनिवर्स के क्रिएट होने से पहले बीज मंत्र काम करता है। ये बीज मंत्र का इंटरेक्शन हमेशा हर स्थिति में हमारे ऊपर होता ही रहता है। हम उस बीज मंत्र से अपने आप को कनेक्ट करते हैं और कनेक्ट करने के बाद ये पूरा का पूरा सिस्टम जनरेट होगा। कैसे जनरेट होगा? अलग-अलग एस्पेक्ट्स में डिजीजेस को स्टडी करा गया। अब ये जो डिफरेंट थेरेपीज अभी आपने देखे, चाहे energy, mind body, manipulative, biology based, इन सब के कॉमन पॉइंट आए और एक-एक हीलिंग अप्रोच जनरेट हुई। तो मैंने एक ऐसा, अ, जो हीलिंग अप्रोच जनरेट करा जिससे कि सारे पैथीज जो हैं वो एक उसमें आ गए। तो बीज मंत्र is the root of everything, soul is the root of everything. अगर आप सोल को इग्नोर करके या बीज मंत्र को इग्नोर करके कुछ भी करना चाहते हैं तो वो नहीं आगे बढ़ेगा। एंड मैंने सबसे ज्यादा जिस बीज मंत्र के ऊपर काम करा वो श्रीम बीज था। So I don't know, many of you doesn't know about me, but जो लोग मुझे जानते हैं वो श्रीम बीज की वजह से ही जानते हैं, क्योंकि मैंने तमाम पिछले 2 साल से अलग-अलग व्हाट्सएप ग्रुप में जा जाकर लोगों को श्रीम बीज के लिए जागरूक करा कि you just start writing this Shreem Beej with a with a red colour pen, और जितना ज्यादा आप इस श्रीम बीज को लिखेंगे आपके ऊपर उतना ही पॉजिटिव इम्पैक्ट आएगा।
मैं मेरी बात से कन्विंस कर पा रहा हूँ लोगों को?
यस।
ठीक है। Now coming to the level of healers, मैंने ये स्टडी करा कि अलग-अलग हीलर्स जो हैं वो ट्रिगर होते हैं, हीलर बनने के लिए खड़े होते हैं, बट उसका रीजन क्या होता है? उसका फर्स्ट रीजन होता है पेन। उनकी अपनी लाइफ में कोई प्रॉब्लम होती है और वो प्रॉब्लम का जब सॉल्यूशन देखना शुरू करते हैं तो उनको पहला लेवल ऑफ हीलर कहते हैं। फिर वो लोग जिन्होंने उस पेन को, जो उनका पेन पॉइंट था उसको रिजॉल्व करा, वो सेकंड लेवल ऑफ हीलर्स बन जाते हैं। फिर उन्होंने ट्रेडिशनल system को स्टडी करा, जैसे सुषमा जी ने बोला कि मैं चाइनीज जो फेंगशुई का प्रोसेस है उसके पूरे ट्रेडिशनल system के एक्सपर्ट हूँ। सो उन्होंने ट्रेडिशनल system को स्टडी करा तो वो उनका लेवल थ्री बताता है। फिर उन्होंने उस लेवल थ्री को प्रेजेंट system से कंपेयर करा तो वो लेवल फोर में कन्वर्ट हो गए। फिर उन्होंने अपनी एक यूनिक मेथोडोलॉजी डेवलप करी, वो लेवल फाइव होता है। फिर उस यूनिक मेथोडोलॉजी के लिए उन्होंने अलग-अलग डिबेट्स को कंडक्ट करा और अलग-अलग लोगों से अपने मॉडल के सार्थक होने या असार्थक होने के तौर पे उनके डिस्कशन और डिबेट्स रहे, वो लेवल सिक्स हो गया। फिर उन्होंने लोगों को संतुष्ट करा, जितने लोगों को वो संतुष्ट कर पाए वो उनकी मेथोडोलॉजी से कन्विंस हुए, लेवल सेवन हो गया। फिर उन्होंने जो भी कुछ एक्सपीरियंस डेवलप करा वो उन्होंने बाकी लोगों को एजुकेट करने के लिए डाला, तो इसलिए उसको लेवल एट कहते हैं। मैं मेरी बात समझा पाया?
यस।
Yes.
जी सर।
Yes sir, yes sir.
ठीक है। तो अब हम सबसे पहला क्वेश्चन अपना रखते हैं कि ये जो Healing है उस Healing में उसको संस्कृत में क्या कहते थे? What is the equivalent Sanskrit term for healing? Two three six two number है उसका।
उपचार
सॉरी,
सर, उपचार चिकित्सा।
उपचार चिकित्सा मतलब?
आई मीन उपचार करना मतलब Healing करना, लाइक किसी का उपचार करना, that's what I know.
अच्छा, so Healing in Sanskrit is known as Ishkriti, but Ishkriti के अलावा there are 45 more terms. So in India we had more than 45 types of healing modalities. ठीक है, मैं ये आपके साथ में शेयर करूँगा कल कि हमारी 45 जो डिफरेंट टर्म्स थी, इश्कृति उसका फर्स्ट टर्म था जो सबसे पॉपुलर टर्म कहा जाता है Healing की डोमेन के लिए। तो खैर हमने जब इस वाले पार्ट को देखा तो हमने फिर अपना जो ऑब्जेक्टिव डिफाइन करा वो ये था कि let's create a ecosystem for healers, जहाँ पर कि हम जहाँ पर कि हम सारी की सारी Healing मोडालिटीज को लोगों से कनेक्ट कर सके। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमारे साथ में अरुण जी हैं, he is basically train the trainer expert in आपका एनएलपी वॉइस टेक्नोलॉजी। तो ये उस पार्ट को बीज मंत्रों से कनेक्ट करें और एक नेक्स्ट लेवल का प्रोसेस को इवॉल्व करें। जैसे मैम ने बोला कि मैं ये फेंगशुई एक्सपर्ट हूँ और फेंगशुई में भी एक पर्टिकुलर यूनिक एस्पेक्ट है जिसको मैं डेवलप करती हूँ। सो फेंगशुई प्लस बीज मंत्र, क्या हम एक नए प्रोसेस को इमर्ज कर सकते हैं? प्राणिक हीलर है तो प्राणिक हीलर के तौर पे वो प्राणिक Healing, और प्राणिक Healing में क्या चीज थी जो अनएक्सप्लेन्ड थी हमारे ट्रेडिशनल विजडम के हिसाब से यूजिंग बीज मंत्र, तो वो नया प्रोसेस इमर्ज करे। So likewise there is a scope of self development and developing the entire ecosystem. तो हमने उस इकोसिस्टम के लिए प्रोग्राम डिजाइन करा एंड, अ, जो लोग हमें नहीं जानते, हम लोग एक आईसीयू के पेशेंट की सिचुएशन में फर्क लाने में 5 मिनट नहीं लगाते हैं। हमें कोई व्यक्ति हमारे सामने कार्डियक अरेस्ट हो किसी व्यक्ति को, विद इन 5 मिनट्स हम उसको जो है रिवाइव करने के प्रोसेस पे ले आते हैं। हमने कोमा में या ब्रेन डेड की सिचुएशन के पेशेंट्स को जो है हील करा and all those effects were real miraculous. तो हमने जब इस प्रोसेस को स्टडी करा तो हमने लोगों को उसी एस्पेक्ट को सिखाने के लिए हमने लेवल्स को आइडेंटिफाई करा और कैसे हम धीरे-धीरे करके एक व्यक्ति को लेकर चल सकते हैं। सो उसका स्टेप बाय स्टेप एक साल तक का हमने प्रोग्राम बनाया जो छोटे-छोटे मॉड्यूल्स में हर व्यक्ति depending upon his purpose why he wish to become a healer, वो हमने इस लेडर में एक्सप्लेन करा। So healing with beej mantra, seeing your aura, seeing others aura.
सो, उसके बाद श्रीम बीज लिखना, मेडिटेशन करना, ये सारे के सारे एस्पेक्ट्स थे जो हमने इसमें करे। बीज मंत्र impact on aura, meditation with बीज मंत्र, meditation impact on aura. So ऐसे करके हमने ये 30, 60, 90, 1 ईयर कितने पेशेंट्स देखे उस लेवल से इस पूरे प्रोसेस को हमने डेवलप करा। हमारे प्रोसेस में श्रीम बीज का लिखना, मेडिटेशन करना और अपनी और दूसरों की Healing करना, यही मेजर पार्ट्स था जो हमने इसमें लेकर चले थे। नाउ जब हम इसकी बेसिक टेक्निक्स पर आते हैं तो बेसिक टेक्निक्स में sensitizing the hands, scanning, general and localized sweeping, increased receptivity of the subject, energizing hand chakra technique, stabilizing, releasing, इस तरीके से ये हमारे बेसिक बेसिक एस्पेक्ट्स इसके अंदर आए थे। तो इस तरीके से ये हमारा प्रोग्राम जो है इसमें आता है। अब जैसे हम देखते हैं रेकी, प्राणिक, इनमें बहुत सारे प्रोटोकॉल्स आ गए। फॉर एग्जाम्पल एट्यूनमेंट, रेकी के अंदर एट्यूनमेंट होता है। अब एट्यूनमेंट आप देखिए तो पता चलता है वो जी वो दीक्षा देने के तौर पे यूज करते हैं। तो मैंने इंटरनेट से उठाया, एक ऑडियो फाइल उठाई, उसको डाउनलोड करा, उसको सुन लिया, सो वो मेरा दीक्षा हो गया। अब हमारे यहाँ जो साधु समाज की प्रक्रिया थी जिसमें दीक्षा देने का महत्व बताते थे, उसमें बहुत सारी चीजें थी। इसमें 5 सेकंड के एक ऑडियो फाइल थी, उसको सुनो और आप दीक्षित हो गए। अलग-अलग सिंबल्स हैं, उनको ध्यान करिए तो आप दीक्षित हो गए। So likewise there was a lot of confusion. और जब मैंने उस कंफ्यूजन को स्टडी करा तो every confusion was backed by a commercial decision कि अगर आपने एट्यूनमेंट लेना है तो आपको उसका पेमेंट करना है, 5 एट्यूनमेंट लिए तो 5 एट्यूनमेंट का पेमेंट करना है, 5 सिंबल लिए तो 5 सिंबल का पेमेंट करना है।
Yes.
तो लाइकवाइज एक बिजनेस मॉडल क्रिएट कर रहा था हर व्यक्ति। वो बिजनेस मॉडल क्रिएट करना मजबूरी थी बिकॉज ज्यादा से ज्यादा लोगों को हमें कनेक्ट करना था और ज्यादा से ज्यादा लोग किस चीज पे कनेक्ट होंगे, that you are with a financial objective, वो हम सबके लिए कॉमन एरिया होता है। हमारे को सबको अपना रेपुटेशन चाहिए, वो एक कॉमन एरिया होता है। तो वहां से ये प्रोसेस जनरेट होने शुरू हो गए। मैं मेरी बात समझा पाया?
Yes, yes.
ठीक है।
Yes sir.
तो अब हमारा जो प्रोग्राम है उसमें हम ये ये एस्पेक्ट को कवर करते हैं। Knowing soul, 3 in 1 in a body, knowing the energy, बीज मंत्र, mixing the two, so all that takes place. तो अब मैं सबसे पहले कनेक्ट कर रहा हूँ डॉक्टर आरती को, जो हम सब लोगों को जो है बेसिक्स के तौर पे सारा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे।
सो, अब मैं कनेक्ट कर रहा हूँ डॉक्टर आरती को। Just give me a moment. Yeah, she is just coming. So अभी तक के पार्ट में क्या-क्या क्वेश्चंस हैं सब लोगों के?
आवाज नहीं आ रही।
तो आई एम सेइंग कि अभी तक क्या-क्या क्वेश्चंस हैं आप लोगों के।
Can you repeat?
Sir, I am saying how, what are your questions till now?
मेरा एक क्वेश्चन ऐसा रहेगा कि there are people who pay and there are people who don't pay. For example, something is for free and something is for paid.
Right,
In spite of these two category, they will not, they may not be able to know what we are trying to say them, you know. So I am trying to eliminate the business model or the free model part of it.
right.
And I'm trying to focus, what can we do so that people will understand what we are trying to tell them? Because क्योंकि हम सोल की तरफ, मतलब ये प्रॉब्लम सोल से हुई है, तो first step towards to make them realize that you have a soul, right?
नहीं सर, फर्स्ट स्टेप ये नहीं होगा।
हम्म, नहीं।
मैंने जब ये पूरा system sir study करा तो मेरे को सबसे ज्यादा जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स जनरेट हुए वो ये थे कि मुझे बीज मंत्र पता चलने के बाद ये पता चला कि जो भी इंफॉर्मेशन हमें मार्केट में मिल रही थी उसमें कोई ना कोई एम्बिगिटी था।
हम्म, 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 हम्म।
फॉर एग्जाम्पल मेरा मूलाधार चक्र जो है वो लम बीज है, यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन लम बीज अर्थ एलिमेंट है, ये मुझे इंफॉर्मेशन गलत मिली। लम बीज जो है वो स्काई एलिमेंट था। फिर उसके बाद स्वाधिष्ठान जो था वो रम बीज था और वाटर एलिमेंट था, फिर मुझे ये इंफॉर्मेशन भी गलत मिली। फिर मेरे को मणिपुर चक्र जो है वो वम बीज और अर्थ एलिमेंट था, मुझे ये इंफॉर्मेशन भी गलत मिली। फिर इसके बाद अनाहत चक्र यम बीज और फायर एलिमेंट था, मुझे ये इंफॉर्मेशन भी गलत मिली। फिर विशुद्धि चक्र हम बीज एयर एलिमेंट था, ये इंफॉर्मेशन भी गलत मिली। तो हुआ क्या कि मैंने ये देखा कि मैं बात तो कर रहा हूँ अरुण जी से और बार-बार बोल रहा हूँ वरुण जी। तो थोड़ी देर बाद अरुण जी ने बड़े पेशेंटली मुझे बोला कि यार गौरव जी आप इतने पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, आपको मेरा नाम भी याद नहीं होता। I am not Varun, I am Arun. Do you understand? A R U N, Arun, Arun Balwatkar from Mumbai. मैं मेरी बात समझा पाया अरुण जी?
Yeah, I'm, I'm trying to get gauge that. क्योंकि आई, मैं, मैं उस, हम्म,
मैं आपके नाम को, आपकी प्रॉपर्टीज को अगर गलत बोल रहा हूँ तो क्या आप थोड़ी देर बाद इरिटेट होंगे?
हम्म,
Point number one. Point number two, मैं आपके सामने खड़ा हूँ और आप जोर जोर से वरुण बोल रहे हैं, जितनी मर्जी जोर से बोलिए, क्या वो मैं उसको एक्नॉलेज करूँगा?
हम्म। Sir, I am getting perfectly, in fact, this exact model, what you are telling, I am using in my voice scan analysis to make people understand about the frequencies and all those things. मैं ये बता रहा हूँ कि अभी एक्स है, समझो अभी ये शेट्टी की मैं बात कर रहा हूँ, मेरा फ्रेंड, उसको मैंने चेक किया तो उसने मुझे बताया मैं आया और फिर मुझे दो बार निकाल दिया गया। So he did not come back again. So now if I had to tell him that this is something really very good, in spite of knowing NLP techniques, I am not able to bring him in, suppose. तो अभी उसको मुझे बताना है कि भाई ये समथिंग बहुत ही अच्छी चीज है, पावरफुल चीज है, मैंने इसको, हम इसी तरह मार्केट करते हैं, मार्केट इन द सेंस हमारे फ्रेंड्स को बताते हैं, फिर भी बहुत सारे लोग आ नहीं पाते because they are not able to realize what it is. It is, I have realized, I have realized what you are telling is good and I have understood it. Now I have to extend it to the next person. So that next person is again trying A, B, C, D and not succeeding. तो अभी उसको मैं और किस तरह अच्छी तरह बताऊं कि बाबा ये एक ऐसी चीज है, तुम आ जाओ। तो कुछ तो आ जाते हैं और समझ पाते हैं तो ठीक है। It's like a last straw on the camel's hat, and actually everybody is in a different different, you know, 90 11 Mackenna's gold जैसा। तो जो last straw on the camel's hat वाला है वो खुद ही होता है, तो हो जाता है। मैंने उसको कितना समझाया और वो कितना समझा पता नहीं, तो वो बंदा इन हो जाता है। जैसे अभी आज चार पांच जन हम लोग अंदर हैं, तो अपने अपने जर्नी पर है। कोई एक बंदा है बाद में वो निकल जाएगा, नहीं यार कुछ मुझे समझ में नहीं आया, तो फिर उसको हमको फिर कैसे समझाना है?
सर हम गलत ट्रैक पे चले गए।
हाँ अच्छा ठीक है, maybe you can, you can bring me back.
The track was, the track was basically जो एनर्जी लेवल जिस चीज के, मतलब मैंने एक आईसीयू के व्यक्ति की Healing करी या मैं एक बड़े रियल एस्टेट के प्रोजेक्ट को हील करता हूँ from distance just by mantras, तो वो प्रोसेस में इसलिए कर पाया क्योंकि मैंने आइडेंटिफाई करा कि लम बीज स्काई एलिमेंट,
हम्म, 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 hmm, हम्म, राइट, राइट सर।
ठीक है, मूलाधार चक्र। तो ये मूलाधार चक्र में मैंने ये तीन, मतलब मूलाधार चक्र, लम बीज और स्काई एलिमेंट, मैंने इस पॉइंट को आइडेंटिफाई करा।
हम्म, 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 राइट।
तो आपका जो ओरिजिनल नाम और डोमेन है आप उसके हिसाब से स्टिक करते हैं तो वो पार्ट हमें पता चल रहा है। अभी तक हमने कभी क्रॉस क्वेश्चन नहीं करा।
हम्म।
तो अगर हम नॉलेज को एज इट इज सुन रहे हैं और एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसको एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे, उसको क्रॉस चेक नहीं कर रहे, तो वो बिजनेस मॉडल के लिए तो ठीक है, बट रियल टाइम एप्लीकेशन में it will dissipate low energy.
Sir, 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 मैं मेरी बात फिर से आपको बताता हूँ। आपने एक को किया बीज मंत्र से आईसीयू वाले को आपने किया, ठीक है ना, और दूसरा था उसको भी बोला था, तो उसने तो ये अप्लाई नहीं किया।
हम्म।
तो that means there was something between us, you, Beej Mantra and that ICU patient and another patient who did not do it. तो there is a connection mechanism that I am trying to point out कि वो कैसे तैयार हो गया। हमारे पास बहुत पावरफुल चीज है जो आपने की और वो आईसीयू वाले पेशेंट को ठीक किया, बराबर, with the Beej Mantra power. I am, I am understanding that very clear. I am trying to bring out कि same thing was also communicated to the another person. तो हमने उसको ओवरलुक कर दिया, लेकिन वो किस वजह से हमारे साथ कनेक्ट क्यों नहीं हुआ? So that I have to improve my tool, so that that person also, I want that him to understand कि बाबा जी देखिए ये चीज है, ये पेशेंट देखिए ठीक हो गया, तो आप भी इसको ठीक करा सकते हो। तो मेरे को फिर ये करना है, मेरे टूल्स और, अ, शार्प कराने हैं, so that that person also understand this. For the time being वो चला गया, हमको उससे कोई मतलब नहीं है, दैट आई कैन अंडरस्टैंड। तो जो सक्सेसफुल हुआ या आपका टूल सक्सेसफुल हुआ तो सही है, लेकिन टूल इसीलिए भी सक्सेस हुआ कि that person could understand what we are trying to tell him, and then only उसके रिलेटिव।
सर हम डिफरेंट टेंजेंट पे हैं।
अच्छा ठीक है, anyway I, I will, uh, mute myself, then you can continue sir, no problem.
नहीं नहीं, म्यूट की बात नहीं है, आप एक अलग एस्पेक्ट पे बात कर रहे हैं, मैं एक अलग एस्पेक्ट पे बात कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, यू कैन मेंटल,
मैं सिंपल सी बात ये कह रहा हूँ, मैं सिंपल सी बात ये कह रहा हूँ कि जिस बीज मंत्र या जिस प्रोसेस की आप बात कर रहे हैं वो बीज मंत्र में रॉन्ग इंफॉर्मेशन है।
नहीं नहीं, आई एम गेटिंग, हाँ अच्छा, हाँ हाँ, दैट इट इज, अच्छा अच्छा, हम्म।
अब हम राइट और रॉन्ग पर तो हम तब जा सकते हैं ना when we have a structured approach for that. अगर हमारे पास कोई स्ट्रक्चर्ड अप्रोच नहीं है तो हम राइट और रॉन्ग पे तो बात ही नहीं कर सकते।
नहीं, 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 I am not talking about right wrong.
Sir, sir, Gaurav sir, Gaurav sir, Gaurav sir, uh, let me explain to you what he means.
हाँ जी।
He is asking, जो आपने अभी सोल का कॉन्सेप्ट समझाया था ना कि, uh, because of soul purpose we are forgetting, uh, अगर जब भी पर्पस डिविएट होगा हमारे को पेन होगा, हमारे को बहुत सारे चैलेंजेस आएँगे, राइट?
जी।
तो ही इज आस्किंग कि अगर कोई इंसान इस कॉन्सेप्ट को नहीं समझ पा रहा है, सोल के कॉन्सेप्ट को, या आपके मतलब whatever he is trying to do, whatever he is doing, and that person is not understanding, तो वो जो नॉट अंडरस्टैंडिंग का फिल इन द ब्लैंक है, वो, वो किस तरीके से उसको नर्चर करे या उसको समझाएँ कि वो कन्विंस हो जाए, अ, आपके इस वाले जो आपका ये वाला जो स्टेटमेंट है या जो भी उसको वो वापस से उस मोडालिटी में लाने के लिए क्या करे, how he can explain them that there is a soul and there is a purpose, there is this Beej mantra is working in that way.
हाँ, हाँ।
I think so.
Yeah, perhaps what she says is close to what I am trying to tell. Okay. Anyway, you can move for, further, sir. No problem.
ठीक है। तो मेरा जो एस्पेक्ट था जो मैं हाईलाइट करना चाह रहा था वो था एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच का मिसिंग होना।
Mm-hmm. Mm. Mm.
हमारा एक अल्फाबेटिकल system था, उस अल्फाबेटिकल system के बाद में हमारे को ये चक्रास और पूरा पार्ट था, हर चीज आपस में इंटरकनेक्टेड थी। हमने चीजों को पार्ट्स में बाइफरकेट कर दिया। एक व्यक्ति सिर्फ कुंडलिनी लेकर बै-, बैठ गया और उसने कुंडलिनी रिलेटेड ईड़ा पिंगला सुषुम्ना की बात करी और वो उसके अलावा बाकी चीजों पर बात नहीं कर रहा। एक व्यक्ति चक्रास को लेकर बैठ गया, उसने चक्रास रिलेटेड बात करी, वो ये चक्रास कहाँ से क्रिएटेड हुए, ईड़ा पिंगला सुषुम्ना से हुए। ऐसे करके ये वाइड वैरायटी में पूरे की पूरी चीजें जा रही थी। और क्योंकि ये वाइड वैरायटी में जा रहे थे और हर व्यक्ति सिर्फ एक पार्ट की बात कर रहा था, वो पार्ट की वजह से हमारे पास डिस्टॉर्शन ऑफ नॉलेज हुआ। फिर नॉलेज जो है उसमें एस्पेक्ट्स बहुत सारे थे। एक गुरु शिष्य परंपरा थी जो इस देश के अंदर एग्जिस्ट करती थी, वो सडनली खत्म हो गई। कुछ फास्ट ट्रैक कैप्सूल्स थे, तो जैसे हमारी पढ़ाई के अंदर हुआ कि अच्छा कंपटीशन क्लियर करना है तो बाकी कुछ नहीं है, बस ये कैप्सूल पढ़ लो, कैप्सूल पढ़ के पास हो जाओगे। एलएलबी करनी है तो 20 क्वेश्चन एट अ ग्लांस आते हैं, उसको पढ़ लो और आप इन 20 क्वेश्चन को रट के चले जाओ, आपको कोई जरूरत नहीं है आपको 5 साल तक पढ़ने की और 4 साल तक पढ़ने की। तो हमारे जो शॉर्टकट अप्रोच थे या जो लोग शॉर्टकट बिजनेस अप्रोच के तौर पे बात करते थे, उनकी वजह से हमारे system में सिस्टमैटिक नॉलेज का डिस्टॉर्शन हो गया।
And as a result of which जिसकी दुकान जितनी बढ़िया चल रही थी उस व्यक्ति के हिसाब से वो चीज वैसी चलनी शुरू हो गई। हम, हमारे पास वो डिजायर्ड नॉलेज थी या नहीं थी, उसमें बहुत सीवियर डेविएशंस हुए। तो मेरा जो पार्ट हाईलाइट करने का था वो ये था कि हमारे पास में एक स्ट्रक्चर्ड नॉलेज, एक फॉर्मेटिव स्टडीज के तौर पे उसके कनेक्शंस, क्या वो यूनिफॉर्मली बाकी सब जगह से कनेक्ट होता है, उस तरीके का इंफॉर्मेशन बेस ना होने की वजह से हमारे को चैलेंजेस आए। ये मेरा सबमिशन था इस पूरी बात का।
Right sir, right, thank you.
तो अब जब हम उस पार्ट पे एक्सपेरिमेंट करते हैं कि हमारे पास ये नॉलेज थी, इसको हम इस तरीके से आगे भेजते हैं। For example pranic healing, pranic healing में व्यक्ति एनर्जी लिफ्ट करता है, लिफ्ट करने में किसी को कोई दिक्कत नहीं है। एनर्जी कितनी लिफ्ट हो सकती है वो प्रैक्टिस धीरे-धीरे बढ़ाने के हिसाब से है, तो वो हायर ऑर्डर कितनी एनर्जी को उठाया जा सकता है और वो कहाँ पर है उसका नॉलेज नहीं है वहाँ पर। मैं मेरी बात समझा पाया?
Yes sir, yes.
ठीक है। जो, अ, अरुण जी, जो ये मल्लिका जी कह रही थी, आप वही चीज पे थे या कोई और फर्क चीज है?
नहीं, अभी जो आपने फिर फर्दर डिस्कशन किया ना, तो मैं यही पॉइंट बता रहा हूँ कि ये तो it is well said and understood कि ये ऐसा हुआ, ये हुआ, फिर ये हो गया, बिजनेस मॉडल हो गए, but there is a deep concern कि ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि हमारे पास इतनी सारी पा-, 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 इतनी पावरफुल चीज है जो आपने अभी रीडिस्कवर की with your research, very good, I am hats off to it, I am not denying that, but what I am saying कि ये इतना कैसे हुआ कि इतना चला गया कि अननोन में चला गया, और अब जाके लोगों को तो हमको ये भी तो देखना है ना कि ये क्यों हुआ, क्योंकि कुछ तो ऐसा हुआ कि हम उसमें वीक रह गए, लोगों को दे नहीं रहे। पहले हमारे वैद्य हुआ करते थे, मतलब पूरा इकोसिस्टम चेंज हो गया ना आहिस्ता आहिस्ता। पहले हम गाँव में जाते थे और नदी में स्नान कर लेते थे और फिर आते थे बम्बई में एक हफ्ता बाद लोनावाला, तो फिर छह महीना हम कहीं नहीं जाएँगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी। अभी ऐसा हो रहा है एक महीने के अंदर में हमको हॉलिडे के लिए जाना पड़ता है, अ, ऑक्सीजन लेने के लिए। तो ये सिस्टम ऑफ लिविंग ही ऐसा हो गया कि वो पुराना जो सिस्टम था, जैसे गुरुकुल का सिस्टम था, शांति निकेतन में जैसे सिखाते थे, जैसे वी डिस्कस दैट आल्सो कि हमारा स्कूलिंग सिस्टम ही ऐसा था, वो चेंज होके हर जगह में हम क्लोज हो गए, चेयर में बैठ के खाना खा रहे हैं, तो एकदम लाइफ स्टाइल इतना चेंज हो गया ना। तो ये जो, हाँ, तो
Absolutely. So lifestyle is a very important reason for this distortion.
yes, Yes.
तो मेरा बोलने का पॉइंट सिर्फ इतना है, क्योंकि मैं भी पंद्रह साल, I have been a forty years in Reserve Bank, everybody is experienced here, और मैं भी Healing में पंद्रह साल हूं, और मैं ये देखता हूं कि सामने वाला क्या देखता है। मैं जो दे रहा हूं ये मैं नहीं देखता, मैं ये देखता हूं कि सामने वाले को क्या चाहिए। और मेरा चीज ये है कि वो कुछ भी ले रहा हो तो मेरे को मेरी चीज इस तरह देना है कि उसको समझ में आ जाए कि क्या है। तो ये जो रीजंस है, इसीलिए वो हमारा इतना पावरफुल होते हुए भी लोग उसको समझ नहीं पा रहे हैं। क्योंकि मैं खुद अभी छह महीने मैं भी, मैं खुद अभी तो आपको तो पता है, मैं खुद लगा हुआ हूँ और समझ रहा हूँ।
मैं, मैं एनर्जी अरुण जी वही चीज बात कर रहा हूँ कि कुल मिला के जो business dynamics है ना वो हमारे ऊपर बहुत हावी हो गई।
Right sir, right right sir, हाँ हाँ
हम बिजनेस के बियॉन्ड बात कर रहे हैं कि जब तक हम उस अपने एंसेस्ट्रल system को नहीं स्टडी करेंगे तब तक हम उसमें उसके अंदर जब हम कोई चीज को लेकर चलते हैं।
नहीं सर, आप बार बार वही बता रहे हैं सर, मैं मैं आपको चीज वही बत,
अब मैं चलिए मैं एक छोटा सा एक्सरसाइज करता हूँ। उस छोटे से एक्सरसाइज में
कोई बात नहीं। हम्म, हम्म।
हम में से अ आ ई कितने लोगों को आता है? सुषमा जी आपको अ आ ई ई आता है? अनम्यूट करना पड़ेगा मैम को।
हाँ, अनम्यूट, अनम्यूट करना पड़ेगा।
हम्म, सर आती है मगर बीच बीच में बोलने की प्रैक्टिस नहीं है ना, तो मिस्टेक हो जाती है।
हाँ, तो, तो अब जो है हम
<laughs> राइट।
हाँ।
लोग थोड़ी देर अ आ ई ई को अगर अच्छा, और बाकी लोगों से भी पूछो ना, क्यों बार बार मैं सुषमा जी को यूँ करूँ। जी मल्लिका जी आप बताइए, अ आ ई आती है आपको?
नहीं।
आ, आ, सर, आ, आ, ई, ई। हाँ सर, थोड़ा बहुत आता है।
हाँ हाँ, वर्णमाला जो है हमारी।
आ, आ, ई, ई, उ, उ, ए, ए,
ओ ओ अम अम आ।
Something something sir, sorry.
Excellent.
<laughs> We have lost our moorings actually.
हाँ, तो अब ये जो है जी नीलम ma'am,
ABCD, लेकिन सर एबीसीडी फटाक से आ जाएगा, उल्टा भी आ जाएगा।
कोई बात नहीं, अभी एबीसीडी भी लेते हैं, पहले इसको ले लेते हैं एक बार, तो वो उस पार्ट को पकड़ने में आसानी रहेगी। हाँ जी नीलम मैम, अ आ ई का कौन सा पार्ट याद है आपको?
अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ण, क, ख, ग, घ, च, ट, ड,
सारा ही याद है।
जी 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 बताइए बताइए।
अ आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ अंग ऐ। ठीक है।
जी और
क ख ग घ भी है।
क ख ग घ क
हाँ
क ग ग ग घ ग ग।
ख ग घ ण च छ ज ध न त थ द ध न प फ ब भ न य र ल व श ह क्षत्रज्ञ।
च, छ, ज, ज, ट, ठ, ड, प, फ, य, र, ल, व, या।
ठीक है, ये आपने बिल्कुल परफेक्टली बताया। अब ये सही है नहीं है वो वाला पार्ट आ जाता है ना।
हाँ।
तो हम लोग जो है, ये कौन सी स्लाइड पे था? ये रहा। ये स्लाइड दिख रहा है सबको?
Yes sir, yes.
हम्म।
ठीक है। अब हम लेफ्ट साइड, लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों को देखते हैं।
इक्विवेलेंट अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म,
हमारे पांच पहले अल्फाबेट हैं, अ, ई, उ, रि, लिरी।
हम्म,
फिर नेक्स्ट फाइव है आ, ई, उ, रि, लिरी। फिर ए, ओ, आई, औ, अंग, अ। फिर ह, य, व, र, ल, श, श, स, ल, क्ष। फिर राइट साइड में क, ख, ग, घ, अ, च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म।
हम्म,
ये हमारा एक्यूरेट अल्फाबेटिकल सिस्टम है।
हम्म, राइट।
अब, अब अगर मैं इस सिस्टम को देखूं तो मतलब मैं जो पार्ट हाईलाइट करना चाह रहा था और जो अरुण जी हाईलाइट कर रहे थे, अब मुझे धीरे-धीरे समझ में आ रहा है। मैं ये बताना चाह रहा था कि जो मिसिंग गैप है उसके ऊपर आप कब सोचोगे, और अरुण जी ये कह रहे थे कि आपने जो नॉलेज जनरेट करी उसको आप सब लोगों से कैसे कनेक्ट करोगे।
हम्म,
तो कनेक्ट करने वाला पार्ट जो है, हाँ, अब मैं फिर से एग्जाम्पल देता हूँ।
Right, right. Now you got it. Now you got it. Yes, yes.
मैंने पढ़ा कि जो हरिद्वार का जो चीफ इंजीनियर है वो स्केल लेके खड़ा होता है और बताता है कि गंगा जी इस लेवल पर चलेगी। और मैंने जब पुराने ग्रंथ पढ़े तो गंगा जी ने कहा मैं पृथ्वी पर आऊंगी तो सही, पर मेरे वेग को कौन झेलेगा। तो क्या वो शिवजी में जो ताकत थी वो उस चीफ इंजीनियर हरिद्वार के से कम थी या ज्यादा थी? तो मुझे पता चला कि जो रियल एसेंस में पावर थी गंगा जी की वो तो चली गई। अब ये जो, अ, ट्रिब्यूनली और इस तरीके से चीजें दिख रही हैं, ये वहां से ये सारा का सारा एस्पेक्ट पूरा डिस्टर्ब हो रहा है, डिस्टॉर्ट हो रहा है। तो मैंने सबसे पहले अपनी एनर्जी इस बात पे लगाई कि what is the true information. The true information and complete information is, अब मैं इसको अब ध्यान से देखिए, अ प्लस अ बनता है आ, ई प्लस ई ई, उ प्लस उ उ, री प्लस री री, लिरी प्लस लिरी लिरी, आ प्लस ई ए, आ प्लस ओ, आ प्लस उ ओ, आ प्लस ए आई, आ प्लस ओ औ, नाक से उच्चारण अ, मुंह से उच्चारण अह, आ प्लस अह ह, ई प्लस अ य, उ प्लस अ व, री प्लस अ र, लिरी प्लस अ ल। मैं समझा पाया?
सर ये वॉइस में तो घुस गया, लेकिन उधर विजुअल में <laughs> हम लोग जरा थोड़ा दैट इक्वेशन मैथमेटिकल, अच्छा मैथमेटिकल इक्वेशन जैसे हो गया, राइट?
हाँ सर, मैं अभी मैंने विजुअल भी बना, मैं, मैंने विजुअल भी बना रखा है, गिव मी अ सेकंड, मैं वो भी निकाल लेता हूँ।
हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, बराबर है। सिर्फ आपका वो एक इंडिकेटर होता ना उधर, जब आप वॉइस बोलते तो वो उसको टच करता, राइट?
हाँ, ये आ गया।
ये right,
Is it visible?
Yes yes yes, ये कैलकुलेशन है उसका, राइट।
यस।
अब देखिए, अ प्लस अ आ बनता है, ई प्लस ई ई, उ प्लस उ उ, री प्लस री री, लिरी प्लस लिरी लिरी, अ प्लस अ ह, ई प्लस अ य, उ प्लस अ व, री प्लस अ र, लिरी प्लस अ ल। अब जब मैंने बोला हम, तो हम में अ जो था वो था एयर एलिमेंट, ई जो था वो फायर, उ जो था वो अर्थ, री जो था वो वाटर और लिरी जो था वो स्काई। तो sky, air, fire, water, earth, ये यहाँ पर लिखा हुआ है इस स्लाइड पर। और ये सारी पीपीटीज मैंने आप सब लोगों के साथ ऑलरेडी शेयर कर दी है।
राइट,
अरुण जी आपके पास में भी है ना ये PPT?
okay, yes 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 yes, है है, राइट।
तो अब क्या है कि जो मैं पॉइंट हाईलाइट कर रहा हूँ वो ये कि मैंने जब ऑब्जर्व करा कि लम जो है वो स्काई एलिमेंट है बिकॉज वो लिरी प्लस आ से लम बन रहा है।
हाँ, ये formation of the script with the five elements, right,
एब्सोल्युटली। तो जब मैंने लिरी प्लस आ देखा और वो मुझे लम का उसका रीजन मिला कि लिरी भी स्काई एलिमेंट है और अह भी स्काई एलिमेंट है, तो स्काई प्लस स्काई बराबर स्काई होगा, जबकि हमारे यहाँ उसको अर्थ कह रखा है तो अर्थ नहीं होगा।
समझ गया, राइट राइट।
फिर मैंने इसको संस्कृत एटिमोलॉजी से भी कनेक्ट करा, जहाँ पर था वहाँ पर भी मुझे ये डेविएशन मिले। सो देन आई रियलाइज कि there is a ambiguity in the process. अब एम्बिगिटी की सिचुएशन में क्या करूँ मैं?
हम्म,
तो मैंने क्या करा, मैंने प्राणिक Healing का कोर्स करा, उसमें मुझे ट्रू एंड फॉल्स जज करना बताते थे। तो मैंने वो बोला कि जो लिरी जो है या लम जो है वो स्काई एलिमेंट है। तो मैंने कहा जरा मेरी कॉर्ड को मेजर करके बताना। उन्होंने कॉर्ड के ऊपर ध्यान लगाया, उन्होंने तुरंत बोला yes you are saying right, it is like this. फिर मैंने कहा हो सकता है एक व्यक्ति गलत बोले, तो मैंने दस-दस हीलर्स को साथ में कनेक्ट करा, उन सबसे वो टेस्ट कराया, तो उन सबने कहा नहीं you are saying true statement, lump जो है वो स्काई एलिमेंट है। मैं समझा पाया मेरी बात?
Yes, yes, yes.
तो एक true research model जो था, मैं वो कम्युनिटी क्रिएट कर रहा था जो उस ट्रू रिसर्च मॉडल पर जाए।
I am getting it. I am getting it.
अब इस, अब मैं इसके इम्पैक्ट्स बताता हूँ। डॉक्टर आया, डॉक्टर ने दवाई दी, पेट दर्द ठीक नहीं हुआ, डॉक्टर पैसे वापस नहीं देता है।
Hmm. Right.
डॉक्टर ये नहीं कहता है कि जी ठीक है मेरी, मैंने पैसे, बोले हो सकता है आपको नहीं हुआ हो फायदा, where I am at fault.
Because he is not confident about it. He is worried about his business model and his money. Result मिले या ना मिले.
Absolutely, absolutely.
Simple.
तो हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो इस बात को लोगों से कनेक्ट करने का है कि आप सब लोग अपने अपने लाइफ में एक मुकाम तक पहुँच चुके हैं। अब हमारे को अगर नेक्स्ट लेवल पर जाना है तो हमें अपने आप को अनलर्न, रीलर्न और लर्न करने के मोड में लेकर चलना पड़ेगा, सो that कि हम नेक्स्ट लेवल के टारगेट को अचीव कर सके। This is what is our purpose of creating a ecosystem. आज हिंदुस्तान, हिंदुस्तान में there are more than 1 lakh pranic healers. हम उनको कनेक्ट करके इस सही मेथोडोलॉजी पर लाते हैं और उस सही मेथोडोलॉजी से वो Healing करना शुरू करते हैं लोगों की, तो वो 1 लाख हीलर्स कितने सारे लोगों की Healing कर लेंगे। We have about more than 5000 vastu consultant. अगर वो नए पैटर्न पे चले जाएँ और नए पैटर्न पे जाने के बाद वो बेसिक्स को ठीक करके फिर करें, तो वो 5000 हाउस होल्ड्स को रोज पॉजिटिव एनर्जी दे सकते हैं। So each one of us has a capacity and capability कि हम उस डोमेन को स्टडी करें, उस एक्सपेरिमेंट को फील करें और उसके बाद उसको कर दें। तो हमने वो मॉडल पे स्टडी करके उन सारे जितने भी हिडन ट्रुथ थे उसको एक पार्ट को हमने क्लियर करा और लोगों से अब उसे कनेक्ट करना शुरू करा कि जब मैं लम बीज को मूलाधार में ट्रिगर करता हूँ तो लम बीज मूलाधार चक्र फाइनेंशियल ग्रोथ के लिए है, अपने fear को हटाने के लिए है। तो अगर आपका मूलाधार चक्र श्रिंक्ड है तो इन दैट सिचुएशन क्या होगा, उसको खोलना ही पड़ेगा। जब तक मूलाधार चक्र नहीं खुलेगा तब तक तो, तो सुषमा जी मैं आपके सामने एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रखता हूँ। मेरे पास एक क्लाइंट आए और उन्होंने मुझे बोला कि भाई आप मेरी Healing कर दो, आपका क्या प्रोसीजर है आप उसको मुझे बताओ और मैं समझता हूँ। तो मैं बैठा, मैंने सबसे पहले देखा कि इस व्यक्ति का मूलाधार चक्र कितना बड़ा है।
तो मूलाधार चक्र उसका श्रिंक था। तो मैं उससे बैठे बैठे बात करते करते उसके मूलाधार चक्र की Healing शुरू करी, उसका मूलाधार चक्र बड़ा हो गया। फिर मैंने अपना मॉडल जब उसे एक्सप्लेन कर रहा था तो मैंने उसको स्टडी करा कि मैंने कहा इसका तो सहस्त्रार चक्र भी निपटा हुआ है, तो ये व्यक्ति अगर आज किसी भी कारण से मेरी बात सुनेगा तो भी ये मुझसे बिजनेस वाइज कनेक्ट ही नहीं करेगा। तो फिर मैंने उसका सहस्त्रार चक्र भी बड़ा करा। अब उसकी फाइनेंशियल स्थिति भी इंप्रूव करी और उस व्यक्ति की जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है टू एब्जॉर्ब न्यू सब्जेक्ट्स, मैंने उस पर भी काम करा। अब जब आप इस तरीके से इन दोनों चक्रों को सामने वाले के ऑब्जर्व करते हैं, स्कैन करते हैं, तब आपको पता चलता है कि whether this person is going to absorb your subject और नॉट। मैं मेरी बात समझा पाया? तो फिनेंशियली आप जब किसी व्यक्ति की Healing करते हैं तो आपको सबसे पहले इस बात को स्कैन करना चाहिए कि उसका सहस्त्रार और उसका मूलाधार चक्र जो है वो कितना बड़ा और कितना स्ट्रेंथन्ड है। अब मुझे ये नहीं पता कि मूलाधार चक्र का बीज मंत्र ये वाला है, तो मैं इस लेवल ऑफ मेजरमेंट को कितने परसेंट ऑथेंटिक मान सकता हूँ?
सर आप स्कैन करना वगैरह सब सिखाएँगे इसमें?
है जी?
You will teach us to how to scan about chakras and everything.
हाँ, this is what will do in our program.
Okay.
आज का हमारा जो प्रोग्राम है बेसिकली वो Introduction अबाउट डिफरेंट एस्पेक्ट्स है। What will teach you in this is कि हम सबसे पहले आपको जो चक्रास है उसका स्कैन करना, उसके कौन-कौन से एलिमेंट से क्या-क्या कनेक्शन है, all that will teach you.
Okay.
Will also teach you बीज मंत्र क्या होते हैं, कौन सा बीज मंत्र कहाँ किस चक्रा में लेकर जाने से, उससे रिलेटेड मेडिटेशन करने से how it impacts your overall approach.
Okay.
Then will teach you कि आपके जो वास्तु है, अब वास्तु में कौन-कौन से हर डायरेक्शन के अंदर कौन-कौन सा बीज मंत्र है। ईच बीज मंत्र will guide you in, in of all the direction और उसके प्रैक्टिकल क्या-क्या एस्पेक्ट्स हैं।
Okay.
For example somebody is saying कि I am, I am really confused, I am not knowing how exactly I have to express myself. उसका मतलब क्या हुआ?
Hmm.
He is speaking loudly about that his northeast is disturbed. अब वास्तु वाला व्यक्ति क्या करेगा?
Hmm.
वो कहेगा आपके घर के नॉर्थ ईस्ट में कोई हैवी आइटम है, आपके घर के नॉर्थ ईस्ट में शायद टॉयलेट है, आपके, अब वो उसकी बहुत सारी चीजें बताएगा। वो कहता है that is fine, I also understand, पर अब मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता, ना मैं हैवी आइटम हटा सकता, ना मैं टॉयलेट शिफ्ट कर सकता, कुछ नहीं कर सकता। आप कहोगे अच्छा आप ये लगा लो वो लगा लो, उसने वो ये और वो दोनों लगा लिए, लेकिन वो उसको इम्पैक्ट फिर भी नहीं आया। उसमें हम क्या चीज कर सकते हैं? तो हमने जो है उसमें बीज मंत्र देखा,
हम्म।
अब ये स्क्रीन दिख रहा है सबको?
यस।
तो हमने पहला बीज मंत्र देखा श्रीम, दूसरा ह्रीम, तीसरा क्लीम, चौथा हशो। श्रीम प्लस ह्रीम बिकम्स श्री, ह्रीम प्लस क्लीम बिकम्स किलरी, हशो क्लीम बिकम्स लक्षो, श्रीम और हशो से यहाँ पर बनता है श्रो। So this is east, this is west, this is south, oh sorry, this is south, this is west, this is north, this is southeast, this is south west, north west, north east, north east, north, north west, south east, south, south west, east, west. Is it visible?
Yes sir. इसका प्रॉपर मिलेगा ना सर?
ये मैम आपके पास जो पीपीटीज है उसमें सब कुछ है और बाकी मैं कॉन्टिन्यूस अगले सात दिन तक रोज आपको भेजता रहूँगा और हमारी क्लास भी इसी चीज के ऊपर बेस्ड है।
ओके। Okay, done.
So let suppose if somebody is very confused, वो एकदम से मूड स्विंग्स हैं, उसको अपने नॉर्थ ईस्ट को ठीक करना है, उसको श्रौ बीज लिखना शुरू करना चाहिए। वो रोज थ्री थाउजेंड टाइम श्रौ बीज लिखेंगे एंड उसको इम्पैक्ट आ जाएगा। किसी की फाइनेंशियल एनर्जी वीक है, उसको अपने साउथ ईस्ट को स्ट्रेंथन करना है। साउथ ईस्ट में श्री बीज लिखा हुआ है, वो श्री बीज डेली लिखेंगे और उसकी फाइनेंशियल एनर्जी बिल्ड होना शुरू हो जाएगा। So likewise we have a solution for everything. So likewise I am saying we have created a solution for every big and small aspects. Each and everything which a Beej Mantra domain evolves, describes, expression के उसमें कैसे वो कनेक्ट हो रहा है, हमने उन सब चीजों पे काम करा।
So,
We took almost eight nine years for this entire exercise to take place. Now we are here connecting people and the masters to look for our activities and implement wherever they are not getting a solution. मैं मेरी बात समझा पाया?
यस।
तो बीज मंत्र से रिलेटेड हमने सारी मोडालिटीज बनाई। So now my request is कि आप लोग जो ये डे वाइज पीपीटी है इसको स्टडी करें, और ये जो हमारा रोज का दो घंटे का टाइम है which we can extend up to seven more days, इस वाले टाइम फ्रेम में आप अपना अपना क्वेश्चन डिस्कस करें।
hmm.
आपको कोई चीज नहीं समझ में आती है, आप एक स्पेशल सेशन बुक कर सकते हैं, उसमें आप वन टू वन भी डिस्कस कर सकते हैं हमारे साथ में।
Okay.
सो, इसका मतलब ये हुआ कि अभी हम लोग जो मंत्रा का जो सेशन करते हैं तो when it goes through our ears and it goes inside and it is all trying to correct our chakras to vibrate the way it wants, and then it is bringing the result. And, and the script is the another way.
Absolutely
If we start writing, then it is in our hand. It is in our hand to write all these things and correct up our top to bottom that 9 chakras automatically when we address writing. That means मंत्र जो है उसकी स्क्रिप्ट भी इतनी पावरफुल है कि जब हम उसको लिखते हैं तो लिखने से ही इम्पैक्ट होना शुरू हो जाता है। और अगर हम उसको किसी ने रिसाइट किया तो हम किसी की खुद की भी कर सकते हैं, किसी और की भी कर सकते हैं। Am I right, sir?
Yes.
Okay, I am getting it.
Uh, say something?
I am getting it.
हाँ जी, प्लीज
Uh, actually कोई हैंडराइटिंग, uh, ग्राफोलॉजी जानता है?
आप मेरे को बताइए।
हैंडराइटिंग वही होती है जो आपके ब्रेन में है। तो ये पूरा आपका ब्रेन का जो प्रोग्रामिंग है वो हैंडराइटिंग से आपके पेपर पे आता है कि आप क्या सोचते हैं, आपका एक्शन लेवल क्या है। तो वही रिवर्स चीज हम बीज मंत्र से, हमको फाइनेंशियल एबंडेंस चाहिए तो फाइनेंशियल एबंडेंस का मंत्र लिख के हम वो पूरे ब्रेन को रिप्रोग्राम करते हैं बाय रीराइटिंग और पूरी तरह से फ्रीक्वेंसी चेंज करते हैं।
हाँ, तो हमारे मैम जो मंत्रों का जाप का प्रोसीजर जो दे रखा था वो ये कहता है कि मंत्र का जाप होना था। अब जाप जो है वो मानसिक प्रक्रिया है, मानसिक रूप से हम में से कोई भी कॉम्पिटेंट नहीं है जाप करने के लिए।
हम्म। राइट।
Yes sir, you are right.
तो हम क्या करते हैं, वो मानसिक जाप करवाने के लिए उस व्यक्ति से वो मंत्र लिखवाना शुरू करते हैं। मंत्र लिखने के बाद जो साइलेंट मूवमेंट होता है inside within the body, that is actually pure form of मानसिक जाप। उच्चारण के साथ करने वाला जाप जो है वो कभी भी कंप्लीट और सफल नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
दूसरा क्या होता है कि, अ, हमारे और बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जो इसमें इन्वॉल्व होंगे। हम हर एस्पेक्ट को आपको टच करके बताएँगे। आप जो जो सिस्टमैटिक सिस्टम पर हम बात करेंगे ना, तो आज जो है हम लोग बेसिकली प्रोग्राम इंट्रोडक्शन था।
ओके।
सो माय रिक्वेस्ट, हम एक एक कॉपी या पैड अपने साथ में रखें जिसमें हम, अ, लाल रंग का पेन रखें जिससे हम बीज मंत्र को लिखना शुरू करें। दूसरा, हमारे को एक लिस्ट बनाना है, व्हाट आर माय चैलेंजेस।
What are my challenges. तो चैलेंजेस में जैसे फॉर एग्जांपल आपको बार बार खांसी हो रही है तो ये मोमेंट्री है और it is a expression related challenge which you are facing. So हम उस तरीके से अपनी एक लिस्ट ऑफ चैलेंजेस बनाएँ, list of opportunity areas define करें, why we wish to do this course, हमें क्या चीज का आवश्यकता है जो ये कोर्स सात दिन में फोर्टीन डेज के अंदर आंसर करेगा।
हम्म।
What is the part of the activity which is not being completely answered for whatever knowledge you are holding. तो क्या ये कोर्स सो फार, तो क्या ये बीज मंत्र का नॉलेज लेने के बाद आप उस ब्रिज को इवॉल्व कर पा रहे हैं?
So far. That's correct, right.
तो ये, ये हमारे प्रोग्राम रिलेटेड एस्पेक्ट्स हैं जिसको हम लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं। So you have to prepare that list, all the aspects, and, uh, we'll try to answer almost everything. मतलब ये हमारा शायद फोर्टीन्थ या फिफ्टींथ प्रोग्राम है in last six months time, and we have trained almost more than hundred people on this entire approach. और हमारा एक यूट्यूब चैनल है जिसमें कि हमने सौ से ऊपर मेडिटेशंस करवाते हैं लोगों को। तो उन सारे एस्पेक्ट्स में हम एक व्यक्ति का स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन उसको ट्रांसफॉर्म करते हैं into calmness using these बीज मंत्रास। और हमारे मतलब जितने भी मंत्र हम जानते हैं और करते हैं, 99% आर रॉन्ग। फॉर एग्जाम्पल छोटे से छोटा मंत्र ओम नमः शिवाय। सो जब मैंने ओम नमः शिवाय के हिसाब से उसको स्टडी करा तो मुझे पता चला कि जो एक्चुअल मंत्र था वो था श्रीम नमः शिवाय, जबकि हमें क्या बताया गया कि ओम नमः शिवाय। तो आपको मैं समझा पाया कि मैं क्यों कह रहा हूं कि सही और गलत का फर्क?
Yes sir.
ठीक है। फिर अगर हम इसको बोलें, टर्म है शक्ति, which is wrong, actual term is Shakti. और क्ष जो है वो कैसे लिखा जाता है? श है कंबाइंड कॉम्पोजिट अल्फाबेट क प्लस श। तो हर जगह इस षटकोण के शा का जब हमने रोल देखा तो हमें पता चला कि हमारे यहाँ जो प्रोसेस है उसमें बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जो सही तरीके से कवर्ड ही नहीं थे, हमें छोटी-छोटी गलत चीजें पता थी। तो हमने पहला जो बीज मंत्र देखा वो श्रीम मिला हमें। Shreem is a symbol of prosperity, Shreem is a symbol of knowledge, Shreem is the intelligence.
सो, जब भी कभी हमारे को कोई भी बीमारी होती है, हमारा इंटेलिजेंस system अफेक्ट हो जाता है। हमें बुखार हुआ, मतलब इन्फेक्शन हमारे शरीर के अंदर आ गया, उस शरीर के इन्फेक्शन के बाद हमने पैरासीटामोल खा लिया। शरीर क्या कर रहा था? टेम्परेचर रेज कर रहा था। टेम्परेचर रेज करने की वजह से हमारा इन्फेक्शन ऑटोमेटिकली सबसाइड करता था, वो सबसाइड नहीं हुआ, उल्टे हमने अपने शरीर को ठंडा कर लिया, तो वो इन्फेक्शन बढ़ते हुए चला गया। सो जो टेम्परेचर की रेंज थी, हमारी body is a intelligent design. तो मैं एक बड़ी छोटी सी लाइन हमेशा कहता हूँ, every particle bears intelligence and there is a cumulative intelligence which governs the course of action of one single particle. क्या बोला मैंने? Every particle bears intelligence and there is a cumulative intelligence which governs the course of action of one single particle. Clear है? तो आप जब अपना लिस्ट बनाएँगे कि क्या-क्या चीजों का आपका चैलेंज है, और वो चैलेंज हम आपके साथ में एक लिमिटेड पीरियड के अंदर तुरंत डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे कि कैसे इस बीज मंत्र के प्रोसेस को यूज करके आप तुरंत अपने आप को हेल्दी, वेल्दी एंड वाइज बना लेते हैं, is the objective of the program. Clear है जी?
So, uh, जैसे I am having, uh, high blood pressure from, uh, last 3 days. I don't know why. I'm just noticing it's coming like, you know. So can we use the Beej Mantra to cure it also?
हाँ बिल्कुल, आराम से।
So which Beej Mantra I shall use and what is the procedure, how to write and what face I should do it?
हाँ, तो ये, ये आप पहले अपना एक व्हाट्सएप पे ना अपना पूरा लिस्ट ऑफ चैलेंजेस बनाइए, list of expectation from this program बनाइए।
Okay.
Within next 7 days we'll answer everything for everyone.
Okay, sir.
It is such a fantastic model, it answers almost everything. ठीक है जी,
Great, great, very good, thank you.
right ji, thank you so very much for your patience and time.
तो, तो आज का होमवर्क, आज का होमवर्क यही है जो अभी आपने बताया।
My request, आज का होमवर्क सिर्फ पीपीटी, पीपीटी पढ़ना ही है, जो हमने पीपीटी भेजी है, प्लस आपको अपना, अपना एक कॉपी बनाना है, उस कॉपी के अंदर आपको अपनी एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम दिस प्रोग्राम को लिखना है।
हाँ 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 हाँ, ओके, हम्म,
कल आप लोग हमें अपनी एक्सपेक्टेशन बताएँगे, हम उन एक्सपेक्टेशंस के ऊपर आंसर करेंगे, कितनी चीजें हम इस प्रोग्राम से रिजॉल्व करेंगे, कितनी एडवांस प्रोग्राम से रिजॉल्व हो।
वंडरफुल, वेरी गुड, थैंक यू, Thank you very much sir, wonderful, very good, bye bye, thank you,
ठीक है जी, right ji, thank you.
Thank you very much.
मुझे कुछ पीपीटी मिली है, मगर ग्रुप पे आपने कुछ इमेजेस डाली है वो मुझे नहीं मिली है, तो प्लीज सेंड कर दीजिए।